हेलो दोस्तों, मैं हूं Balanath Goswami. और दोस्तों, आप मुझे यूट्यूब चैनल पर ढूंढने के लिए आपको गूगल पर Balanath Goswami सर्च करना है। आपको सबसे ऊपर की तरफ ही मेरे चैनल्स जो लेटेस्ट यूट्यूब में मैंने अपलोड किए होंगे वो आपको मिल जाएंगे। दोस्तों, आज हम सीखने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ डायमंड। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने लिया है collet setting और आप स्क्रीन पर देख रहे हैं collet setting किस तरीके से दिखते हैं। तो दोस्तों, इसमें तीन टाइप के अलग-अलग टाइप के होते हैं, जैसे कि basket collet setting, double prong setting और क्लाव प्रॉन्ग सेटिंग। तो दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं लेफ्ट साइड में ऊपर वाला प्रॉन्ग्स होते हैं और नीचे बेस होता है जिसके ऊपर डायमंड हम होल्ड करते हैं। और अगर इसे हम बास्केट करने जाएं तो नीचे हमें गैलरी टाइप की विंडो ओपन करनी होती है और इसे हम बास्केट कॉलेट कहेंगे। और दोस्तों, डबल प्रॉन्ग के लिए हमें इसे दो प्रॉन्ग लगाने होंगे, जो कि पिक्चर में मैंने नहीं दिखाया हुआ है। एक साथ में अगल-बगल में हमें डबल प्रॉन्ग दिखाने होंगे, तो वो double prong basket collet setting हो जाएगी। और क्लाव प्रॉन्ग सेटिंग भी कोई बहुत अलग चीज़ नहीं है, उसमें हम हमारी जो प्रॉन्ग है नीचे से बास्केट फ्लो में ऊपर की तरफ आएगी, सी शेप में, सी शेप में हम उसे देख पाएंगे। तो दोस्तों, ये रहा, ये बहुत ही प्रचलित है लोकल मार्केट और वर्ल्ड लेवल पर। तो दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं। सेकंड नंबर पे है bezel setting. तो दोस्तों, bezel setting बहुत ही फेमस है वर्ल्ड लेवल पर और लोकल मार्केट में भी। और दोस्तों, इसे हम देख पा रहे हैं, इसमें आउटर बॉर्डर होता है और डायमंड होता है, इसमें प्रॉन्ग नहीं होता दोस्तों। और इसमें एक तो फुल बेजल हम देख पा रहे हैं और एक हाफ बेजल होता है, जो कि आप नीचे के राइट साइड में आप देख पा रहे हैं। तो इन दोनों को ही हम bezel setting बोल सकते हैं। तो दोस्तों, ये भी बहुत फेमस है। और हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर पर। थर्ड नंबर पर है प्लेट प्रॉन्ग सेटिंग और इसे हमने स्केच द्वारा समझ सकते हैं कि डायमंड होंगे और दो दोनों तरफ प्रॉन्ग्स होंगे। तो दोस्तों, प्लेट प्रॉन्ग सेटिंग में common prong setting, separate prong setting और लोकल मार्केट में दोस्तों ये भी बहुत फेमस है और वर्ल्ड लेवल पर भी यह बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दोस्तों, इसकी एक और ख़ासियत है, collet setting और bezel setting से भी ज़्यादा प्लेट प्रॉन्ग सेटिंग यूज़ होता है।
और चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं नेक्स्ट पावे सेटिंग। दोस्तों पावे सेटिंग और plate prong setting में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। इसमें भी हम सेपरेट प्रॉन्ग और वन साइड प्रॉन्ग यूज़ कर सकते हैं, या फिर एक और इसमें एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, वन साइड प्रॉन्ग होंगे और वन साइड वॉल होगी। इस तरीके की भी पावे की सेटिंग की जा सकती है। ऐसे डिज़ाइन हमें बहुत ही रेयरली देखने मिलते हैं, लेकिन ऐसा भी होता है। तो दोस्तों plate prong setting में हम देख पा रहे हैं आउटर साइड में वॉल होती है दोनों साइड, जो कि कैड में हम पॉइंट थ्री और पॉइंट फाइव का ऑफसेट मार के बनाते हैं। आउटर जो वॉल होती है वो पॉइंट थ्री की थिकनेस होती है और उसको जो हम गहराई देते हैं उसके पहले हम उसको थोड़ा सा टेपर भी बनाते हैं, जिसके लिए हम पॉइंट टू का ऑफसेट देते हैं। तो दोस्तों आप पिक्चर से समझने की कोशिश करिए, या तो हम हमारे रेगुलर लेक्चर देखिए जिसमें हम पावे सेटिंग बनाते हैं और उसे हम किस तरीके से करते हैं। तो दोस्तों ये तीसरे नंबर की सेटिंग थी, हम आगे बढ़ेंगे इस। तो दोस्तों नेक्स्ट है माइक्रो पावे सेटिंग। पावे सेटिंग और माइक्रो पावे सेटिंग में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऊपर की राइट साइड वाली पिक्चर में मैंने ग्रीन, ग्रीन में मैंने लिखा हुआ है prong height point four M M. तो दोस्तों इसकी खासियत यही है कि इसमें प्रॉन्ग की जो हाइट होती है वो कम होती है। तो दोस्तों प्रॉन्ग की हाइट पॉइंट थ्री फाइव या पॉइंट थ्री से भी थ्री तक भी हो सकती है। डिपेंड करता है कि हमारे क्लाइंट या हमारे कस्टमर को किस तरीके के प्रॉन्ग यूज़ होते हैं। और इसमें मशीनरी का भी बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट रहता है कि वो कितनी हाइट तक में डायमंड को सेट कर पाता है। तो दोस्तों इस पावे और माइक्रो पावे में सिर्फ प्रॉन्ग की हाइट का ही हाइट के वजह से ही ये नया नाम पड़ता है। चलिए दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है Flush setting. तो दोस्तों Flush setting में आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, ये एक कम से कम यूज़ में लाए जाने वाला डायमंड सेटिंग है, लेकिन आजकल इस सेटिंग को लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। इस सेटिंग में प्लेट या मेटल में डायमंड साइज़ के रेशो में किया जाता है होल, और उसके हिसाब से उसे हमर की या और मॉडर्न टूल्स की हेल्प से सेट किया जाता है। और ये बहुत ही अट्रैक्टिव डिज़ाइन दिखते हैं जब ऐसी सेटिंग की जाती है। दोस्तों लोकल में ये थोड़ी कम यूज़ होती है, लेकिन वर्ल्ड लेवल पर ये भी अच्छी खासी यूज़ होती है। और और बहुत ही अच्छी दिखती भी है। तो दोस्तों ये रही Flush setting, आप पिक्चर्स से भी इसे समझ सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि फ्यूचर में हम इस, इस सेटिंग से रिलेटेड कोई डिज़ाइन बनाएं और आप हमारी वीडियोस देखते रहिए। तो दोस्तों ये था छः नंबर, हम अब आगे बढ़ेंगे सातवें नंबर पर। नेक्स्ट है pressure setting. तो दोस्तों pressure setting से हमको डायरेक्ट ये समझ में आता है कि अंदरूनी डायमंड पर बाहर के डायमंड द्वारा प्रेशर डाला गया है। तो दोस्तों बाहर के डायमंड से उस अंदर वाले डायमंड को होल्ड किया गया है, इससे हमें यही समझ में आता है। और दोस्तों ये इसी तरीके का काम है। तो दोस्तों इसमें और स्पेशल चीज़ें बताने वाली ये है जो कि कैड से रिलेटेड है, जो कि मैं आपको बताता हूँ कि जो सेंटर में जो डायमंड है उसकी साइज़ अगर टू एम एम होगी तो जो बाहरी सिक्स डायमंड्स हैं उनकी साइज़ 1.6 होगी। इसका मतलब 0.4 कम, दो से दो एम एम से कम, 0.4 कम करेंगे तो 1.6 हो जाएगा। और स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से इसमें सेटिंग हो रही है। अंदर की तरफ कोई भी प्रॉन्ग नहीं है और बाहर की तरफ आपको प्रॉन्ग दिख रहे हैं। तो बाहर के प्रॉन्ग डायमंड्स को पकड़ने के लिए प्रॉन्ग यूज़ हो रहे हैं और अंदर के सिंगल डायमंड को पकड़ने के लिए डायमंड ही उनके ऊपर चढ़े हुए हैं। तो दोस्तों ये भी काफ़ी फेमस सेटिंग है और ये, अ, नॉर्मल डायमंड को solitaire diamond, solitaire diamond ring या ज्वेलरी दिखाने के लिए यूज़ होती है और ये लोकल मार्केट में थोड़ी कम यूज़ होती है, लेकिन वर्ल्ड लेवल पर इसकी काफ़ी डिमांड है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं आठ नंबर पर। यहाँ पर हम देख पा रहे हैं channel setting. तो दोस्तों channel setting में डिज़ाइन बनाना बहुत ही मज़ेदार होता है और ये एक रिच लुक देता है हमको। तो दोस्तों इसमें इस तरह की ज्वेलरी पहनना लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इसमें two side channel setting, one and two और थ्री स्टोन और baguette stone setting, wall and prong diamond setting, इस तरीके की अलग-अलग सेटिंग्स होती हैं जिसमें कभी-कभी प्रॉन्ग भी वन साइडेड हो सकता है। तो दोस्तों ज़्यादातर ये सेटिंग बगेट डायमंड के लिए यूज़ होती है, लेकिन जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं राउंड प्रिंसेस डायमंड भी इस सेटिंग में सेट की जाती है। और दोस्तों इस सेटिंग को वर्ल्ड लेवल पर और लोकल लेवल पर बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। और पिक्चर की हेल्प से आप देख पा रहे हैं ये सेटिंग कैसे दिखती है।
ठीक है दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है Tension setting. तो दोस्तों नॉर्मल Tension setting, डिज़ाइनर या फ्लो Tension setting. तो दोस्तों नॉर्मल मतलब जो सबसे पहली पिक्चर आपको ऊपर से लेफ़्ट वाली दिख रही है वो नॉर्मल सेटिंग है और राइट वाली भी उसके नॉर्मल ही है, लेकिन नीचे की तरफ आप देखेंगे नीचे का लेफ़्ट वाला जिसमें मेटल फ्लो में है और उससे डायमंड को सेट किया गया है। तो दोस्तों ये सेटिंग काफ़ी रिस्की है, जिसमें नॉर्मली जो डायमंड होते हैं वो काफ़ी हार्ड होना चाहिए उसे और मेटल भी उतना ही हार्ड होना चाहिए कि वो उसे प्रॉपर होल्ड कर सके। अगर दोनों में से कोई भी हार्ड ना हुआ तो डायमंड गिरने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और ये बहुत टेंशन की बात है। इसलिए इस सेटिंग का नाम, शायद मुझे ऐसा लगता है कि इसीलिए इसका नाम Tension setting है। तो दोस्तों इस सेटिंग, ये सेटिंग कैसी दिखती है आप पिक्चर से आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। ये है Pre-cut Setting और ये है हमारे दसवें नंबर पर। और Pre-cut Setting में दोस्तों प्री कट का मतलब आप समझ सकते हैं कि पहले से सेटिंग की जाती है और यहाँ पर वॉल जो मेटल होता है उसे कट करके डायमंड को सेट किया गया है। तो दोस्तों पहले ये सेटिंग बहुत डिफ़िकल्ट हुआ करती थी, लेकिन आज के डेट में कैड ने इसे बहुत ही आसान बना दिया है और कुछ टूल्स की हेल्प से हम अलग-अलग टाइप की की कट क्रिएट कर पा रहे हैं। इसमें V cut setting, U cut setting, W cut setting जैसे जैसे इसके अलावा भी कुछ कट होंगे जिनका नाम मैं यहाँ पर नहीं बता पा रहा हूँ अभी। तो दोस्तों इस ये बहुत ही आसानी से हम कर पाते हैं कैड में। तो दोस्तों pre cut setting mostly engagement and marriage couple के लिए यूज़ की जाती है। सॉलिटर रिंग और इयरिंग या पेंडेंट में Pre-cut Setting यूज़ में लाया जाता है। लोकल में यह सेटिंग बनाया तो जाता है, मगर इसका जो कंजम्पशन है लोकल मार्केट में लो लेवल पर हो पाता है। वर्ल्ड लेवल पर, आ, कहने का मतलब है इंग्लिश कंट्रीज़ में इसकी ज़्यादा खपत है, तो ये वहाँ पर ज़्यादा यूज़ किया जाता है। प्री कैड सेटिंग में कैड के मदद से काफ़ी अच्छे और शॉर्ट पीरियड में काम को कंप्लीट किया जा सक रहा है आज की डेट में। तो दोस्तों इसके बाद लास्ट Invisible setting. तो दोस्तों जितनी भी सेटिंग हम सीख रहे हैं या मैं समझा रहा हूँ तो आप पिक्चर की हेल्प से भी उन्हें समझने की कोशिश करिए कि इन सब में क्या डिफरेंस था। अगर आपको कहीं पे कंफ्यूजन हो रहा है तो आप पीछे जाकर उन सेटिंग्स को फिर से एक बार देख सकते हैं। और मैंने कोशिश की है कि हम पिक्चर की हेल्प से इसे ज़्यादा समझ सकें। और दोस्तों स्क्रीन पर है आपके Invisible setting. इस सेटिंग में प्रिंसेस डायमंड यूज़ किया जाता है ज़्यादातर। जहाँ तक मुझे लगता है ये सेटिंग pressure सेटिंग्स और channel setting का कॉम्बिनेशन है। तो दोस्तों मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आउटर वॉल भी होती है और नीचे की तरफ पीछे डायमंड के जस्ट पीछे मेटल भी होता है, कॉलर की तरह मेटल भी होता है जिस जिसके ऊपर हम डायमंड को होल्ड कर रहे हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर दिख नहीं पा रही हैं। तो दोस्तों इसलिए इसका नाम इनविजिबल है, हम उसे देख नहीं पा रहे हैं लेकिन वो है। तो ये दोस्तों बहुत ही मेहनत से सेटिंग की जा जाने वाली चीज़ें हैं और मोस्टली ये सेटिंग Invisible setting कैड में और डायरेक्ट कास्टिंग की जा पाती है, या फिर इसे हम बोल सकते हैं वैक्स सेटिंग की हेल्प से इस सेटिंग को हम ज़्यादा इजीली कर पा रहे हैं। इसके अलावा भी दोस्तों काफ़ी सेटिंग्स हैं, मगर उनके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो इनसे ही बनते हैं और उनको थोड़ा सा अलग-अलग नाम दिया जाता है, क्योंकि वो अपने कस्टमर या अपने, अपने स्टाफ को समझाने के लिए उन्होंने कुछ अलग नाम रख दिए, क्योंकि इन सेटिंग्स को थोड़ा सा वेरिएशन में काम आ, कुछ नया करने के लिए सेम सेटिंग को कुछ अलग तरीके से कर कर कस्टमर को देने के लिए हमें पर्सनली अपने लेबर या फिर अपने कैड वाले को समझाना होगा, तो हम उसे कुछ एक नया नाम भी दे सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके की सेटिंग मैं आपके लिए लेकर आया था। अगर आपको ये वीडियो जानकारी से भरपूर लगती हो तो प्लीज़ इसे आप अपने दोस्तों तक शेयर करें, लाइक करें इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें। ओके दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।